नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल Pansari ke nuskhe और मैं हूं आपका दोस्त सुरेश कुमार। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे नीला थोथा के फ़ायदे के बारे में। दोस्तों, नीला थोथा वैसे तो बहुत काम आता है, लेकिन यह खुजली में रामबाण सिद्ध हुआ है। दोस्तों, आप किसी प्रकार खुजली हो उसमें यह नीला थोथा बहुत ही कारगर है। दोस्तों, नीला थोथा जो खुजली से कीटाणु पैदा होते हैं उनको ये ख़त्म कर देता है, जिससे बार बार खुजली होने की समस्या ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, नीले थोथे का इस्तेमाल खुजली में किस प्रकार किया जाता है वह आपको बताता हूं मैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों, जो भी आपको परिचित मिलने वाला खुजली से परेशान है उसको भी वीडियो शेयर करें। चलिए दोस्तों, अब बताते हैं आपको कि खुजली में नीले थोथे का उपयोग कैसे करें। दोस्तों, आपको लेना है 10 ग्राम नीला थोथा। ये दोस्तों, 10 ग्राम नीला थोथा और 10 ग्राम गंधक और 100 ग्राम तिल्ली का तेल। दोस्तों, ये तीनों चीज़ें आपको किसी पंसारी की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, ये बनानी कैसे है आपको? नीला थोथा और गंधक को बारीक पीस लीजिए और इन दोनों चीज़ों को जो 100 ग्राम तिल्ली का तेल लिया है उसमें पका लीजिए। जैसे दोस्तों पका लीजिए और पकने के बाद ठंडा हो जाए तब एक शीशी में भरकर रख लीजिए। जब भी आप नहाते हो, नहाने से एक घंटा पहले आपको यह तेल पूरे शरीर पर लगाना है। या दोस्तों, कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपकी खुजली दूर हो जाएगी। हाँ दोस्तों, एक बात और दोस्तों, यह दोनों चीज़ों को बच्चों के पहुंच से दूर रखें और हाँ, ये तो दोनों चीज़ें जहर टाइप है तो इनको खाने पीने की चीज़ों से दूर रखें और तेल लगाने के बाद अपने हाथों को साबुन से इस तरह धो लें। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हाँ, हमारी नई नई जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।